जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ दोस्तों। दो बज के बावन मिनट हो गई है आफ्टरनून की। अभी सिर्फ थर्टी एट मिनट्स बचे हैं मार्केट को बंद होने में। और जो बेचारे बियर्स इस आस में बैठे थे कि थोड़ा तो करेक्शन आएगा, वो कुछ नहीं है। और इंटरेस्टिंगली आज तो बैंक निफ्टी भी ज़्यादातर समय फ्यूचर्स में ज़्यादातर समय इकतालीस चार सौ के ऊपर बिता रहा है। इसका मतलब कुछ और ये, चलिए मैं समझा देता हूँ आपको। तो सबसे पहले DISCLAIMER देख लेते हैं, इसको पढ़ना अनिवार्य मैंडेटरी है। चलिए मैं आपको फटाफट समझा दूँ ताकि आप अपना दिमाग यूज़ करके फिर जो करना करो। देखिए यहाँ पे बैंक निफ्टी सरप्राइजिंगली, क्योंकि फ्राइडे को बहुत वीक था, लेकिन सरप्राइजिंगली 400 के ऊपर कंटिन्यूअसली आज ज़्यादातर समय फ्यूचर्स में इसने 400 के ऊपर बिताया। और निफ्टी तो किसी को मौका भी नहीं दिया। अगर सुबह किसी ने शॉर्ट किया होगा आज तो उसको कोई मौका नहीं दिया, ठीक है। मगर जिसने बाई भी किया उसको भी कोई कमाई नहीं दिया। वैसे ही बैंक निफ्टी भी, ठीक है। तो इसका मतलब समवेयर ये कल की तेज़ी को कंटिन्यूएशन तेज़ी रखने का सिग्नल है। अब आपको क्या ध्यान रखना है, तीन अट्ठाईस पे चेक कर लीजिएगा। अगर ये 400 से 10 पॉइंट नीचे है तो इसके पुट लेके जाइएगा खाली एक दिन के लिए, अगर लेना है तो। आज का ट्रेड तो मैंने इंट्राडे बोला था तो कोई नुकसान नहीं है, उसको काट लीजिए, कोई मतलब नहीं है, ठीक है। आज का ट्रेड मैंने खाली बैंक निफ्टी शॉर्ट बोला था, 430 के करीब ही बोला, तो इंट्राडे है, उसको शॉर्ट को काट लीजिए। फ्यूचर्स में कुछ भी मत करिएगा। अगर ये 400 के नीचे लास्ट ट्रेड दिखाई देता है आपको तीन पच्चीस तीन अट्ठाईस पे, तो इसका पुट लेके जाइएगा, ये चार पाँच सौ पॉइंट गिर सकता है। लेकिन अगर ये 410 के ऊपर लास्ट ट्रेड हो रहा है तो भूल से भी इसका आज पुट मत लेके जाइएगा, ठीक है, बैंक निफ्टी का। और निफ्टी के लिए बताता हूँ, अट्ठारह हज़ार पाँच के ऊपर लास्ट ट्रेड होता है, लास्ट ट्रेडेड प्राइस तीन उनतीस तीन तीस पे जो भी है, तो ये कल भी एक सौ पॉइंट की तेज़ी और दिखाएगा, ठीक है। इसका अट्ठारह हज़ार पाँच, और इसको इसका अगर कल के लिए पुट लेना है तो इसको लास्ट ट्रेड इसका सोलह नौ सौ नब्बे के नीचे होना, सत्रह नौ सौ नब्बे के नीचे होना पड़ेगा, तब लीजिएगा। और अठारह हज़ार दस के ऊपर रहा तो एक कॉल लीजिएगा कल के लिए। इसमें भी सेम बता दिया मैंने, अगर ये चार सौ दस के ऊपर लास्ट ट्रेड रहा तो कुछ मत लीजिएगा, कॉल भी मत लीजिएगा, इसमें बुलिश होके मत जाइए, कुछ भी हो जाए। लेकिन अगर ये तीन सौ नब्बे के नीचे हुआ लास्ट ट्रेड तो इसका एक पुट लेके जाइएगा, एक लॉट, ज़्यादा नहीं। हम बियरिश नहीं है, बैंक निफ्टी मेरा टारगेट चौवालीस पैंतालीस जा रहा है, लेकिन एक दो दिन के लिए मैं बियरिश हूँ।
तो ये आपको मेरे को बताना था technique how to जज a market during the market time, so that you can plan for the next day. तो ये सारी टेक्निक्स आपको मेरी क्लास में मैं सिखाता हूँ, ठीक है। How to understand the market movement for tomorrow in the in a running market. साढ़े तीन के बाद तो बहुत लोग पोस्ट, पोस्ट पोस्टमार्टम करते हैं, लेकिन मैं मार्केट का पोस्टमार्टम भी ड्यूरिंग द मार्केट कर देता हूँ। जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ, जय हिंद।